Hi guys, you all are welcome on my YouTube channel my online classroom science. और आज इस वीडियो में जो चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ ये है क्लास सेवन का साइंस का chapter 12 है ये, और इसका नाम है reproduction in plants. और इस चैप्टर को मैं आपको notes की हेल्प से एक्सप्लेन करने वाली हूँ। ने-, notes में सारा सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट है, प्लस पॉइंट्स में है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हाईलाइटेड हैं और साथ ही पिक्चर्स भी अवेलेबल हैं जिससे आपको ईजिली चैप्टर समझ में आ जाएगा। तो देखिए स्टार्ट करते हूँ। देखिए इंट्रोडक्शन में लिखा ही हुआ है क्योंकि चैप्टर का नाम है reproduction in plants, यानी हम plants किस तरह से रिप्रोड्यूस होते हैं, किस तरह से अपनी जनसंख्या को बढ़ाते हैं, किस तरह से वो मल्टीप्लाई होते हैं, अ, इंक्रीज होती है उनकी पॉपुलेशन, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आ, तो ये पूरा का पूरा प्रोड्यूस, अ, पूरा का पूरा प्रोसेस ही है reproduction का, जिसमें मल्टीप्लिकेशन की थ्योरी को इस्तेमाल किया जाता है, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो plants हैं, और हमें अच्छे से पता है कि जितने भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं, और ये एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है लिविंग थिंग्स का कि reproduction के द्वारा वो यंग वंस को जन्म देते हैं। तो इसी तरीके से आप देखिए कि जो plants हैं वो भी रिप्रोड्यूस करते हैं, पर जो उनका reproduction का तरीका है वो अलग होता है। कुछ जो plants होते हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं यंग plants को, आ, जो उनकी क-, कली होती है, बड्स होती है, इन their roots के द्वारा, stems के द्वारा, leaves के द्वारा, तो डिफरेंट वेज होते हैं जिसके द्वारा वो reproduction का काम करते हैं। इसी तरह से कुछ ऐसे plants भी होते हैं जो सीड्स को प्रोड्यूस करते हैं और सीड्स से फिर नया फल उत्पन्न होता है। जो सीड्स होते हैं वो फ्रूट्स में होते हैं और उसके बाद सीड से फिर नया पौधा उत्पन्न होता है। तो इस तरह से reproduction plants में होता है। देखिए reproduction, आ, क्या है, एक अगर सिंगल डेफिनेशन आपसे पूछी जाए एग्जाम में तो आपको लिखना है कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो न्यू इंडिविजुअल्स हैं वो प्रोड्यूस होते हैं अपने पेरेंट्स से। इस प्रोसेस को हम reproduction कहते हैं। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है लिविंग बींग्स की, यानी जितने भी लिविंग बींग्स हैं वो rep-, reproduction की एक्टिविटी करते ही करते हैं। सेकेंड देखिए, it is because of this one characteristics, क्योंकि इस एक खूबी की वजह से जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो आज भी, भी यहाँ पे धरती पे प्रेजेंट है। अगर वो ये reproduction की एक्टिविटी ना करते तो शायद उनकी स्पीशीज़ आज अवेलेबल नहीं होती। बट कुछ ऐ-, ऐसे भी एनिमल्स हैं जिनकी स्पीशीज़ आज हमारे बीच में अवेलेबल नहीं है, तो उनके बहुत सारे कोई जो और रीज़न है तो वो हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं। I hope आप सभी को पता होंगे। नेक्स्ट है देखिए टू बेसिक ऑब्जेक्टिव्स क्या है reproduction की। तो पहली बात कि, अ, reproduction के पहले ऑब्जेक्टिव जो एम है वो ये है कि continuity of a species and its preservation, यानी एक स्पीशीज़ जो है, एक जाति जो है उसकी क्वांटिटी रहे, यानी उसकी जनसंख्या बढ़ती रहे और प्रिजर्व भी रहे। साथ ही देखिए increase in the population of a species, यानी उस स्पीशीज़ की जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज होती रहे।
इसके बाद देखिए plants have to part, ठीक है, क्योंकि हम plants के बारे में पढ़ने वाले हैं यहाँ पे reproduction की एक्टिविटी, तो plants में स्पेशली टू पार्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एक है उसका vegetative part. तो vegetative part में क्या आ रहा है देखिए, जो leaves हैं, stems हैं, roots हैं, सम बड्स, सम बड्स मतलब axillary, ठीक है। आप जो कलियां भी होती हैं वो कई तरह की कलियां होती हैं, जगह जगह आप देखते हो पौधे में, तो यहाँ पे axillary फॉर्म की बात हो रही है, तो ये vegetative part है प्लांट का। This parts grow, ये जो पार्ट्स हैं वो ग्रो करते हैं और अलाउ करते हैं प्लांट को to live. After some time आप देखोगे कि जो when the vegetative growth is complete, कि एक वेजिटेटिव ग्रोथ कंप्लीट हो जाती है, the plant enters the reproductive phase, यानी एक परफेक्ट टाइम पे वेजिटेटिव ग्रोथ जो है वो रुक जाती है, वो कंप्लीट हो जाती है। आप देखते होगे पौधा जो है एक, एक पर्टिकुलर हाइट तक पहुंच जाता है, तो जब ये प्रोसेस हो जाता है तो उसके बाद reproductive फेज स्टार्ट हो जाता है, जिससे कि नया पौधा बन सके उस पेड़ का। तो if this parts are involve in the reproduction of plant then it is called asexual reproduction vegetative propagation. तो जब uh, किसी प्लांट के ये वाले पार्ट्स जैसे leaves है, stems, roots और सम बर्ड्स जो axillary बर्ड्स हैं, जब ये पार्ट देती हैं reproduction के प्रोसेस में, तब हम इसको एसेक्सुअल reproduction या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के नाम से जानते हैं। सेकेंड है reproductive part. देखिए एक जो मैच्योर प्लांट होता है वो फ्लावर को प्रोड्यूस करता है। फ्लावर देखिए एक reproductive part होता है प्लांट का। एक कंप्लीट फ्लावर में फोर वल्स होते हैं जो जिनमें sepals, petals, male part stamen जो एंड्रोशियम भी कहलाता है, वो फीमेल पार्ट जो है वो पिस्टल यानी जेनोशियम कहलाता है। तो an incomplete flower में भी मेल फ्लावर और, और एक देखिए एक कंप्लीट फ्लावर होता है और एक एन इनकम्प्लीट फ्लावर होता है। तो एक जो इनकम्प्लीट फ्लावर होता है उसमें मेल फ्लावर जो होता है उसमें मेल पार्ट होते हैं और मेल पार्ट और female flower with pistil as in papaya और पंपकिन एक्सेट्रा। नेक्स्ट है देखिए बर्ड। बर्ड जो है एक इमेच्योर कंडीशन है किसी भी plants की पार्ट की। ये बर्ड जो होती है वो शॉर्ट स्टेम और राउंड होती है, इमेच्योर ओवरलैपिंग, इसके ऊपर छोटी छोटी पत्तियां से घिरी हुई होती है ये, और ये पत्तियां इसलिए होती हैं ताकि वो उसको प्रोटेक्ट कर सकें कली को। वेजिटेटिव बर्ड्स क्या है देखिए, तो ऐसी बर्ड्स जो कि give rise to vegetative parts of the plant are called vegetative buds, located at the joint of leaves, branches at nodes on the stem. तो ऐसी बर्ड्स जो कि vegetative पार्ट्स होती हैं प्लांट की, जो एक तरह से उसको राइज करती हैं और साथ ही ये लोकेटेड होती हैं जो leaves के जॉइंट्स होते हैं, ब्रांचेस होते हैं, नोड्स में स्टेम के, वहाँ पे ये लोकेटेड होती हैं। Reproductive बर्ड्स क्या हैं देखिए, ऐसी बर्ड्स जो कि reproductive part में योगदान करिए, यानी वो फ्लावर में बदल जाती हैं प्लांट के, उन्हें हम reproductive बर्ड्स कहते हैं। ये ज़्यादातर टर्मिनली टॉप ऑन एल्सवेयर, ठीक है, ये ज़्यादातर जो है इस तरह की जो कलियां होती हैं वो ऊपर की तरफ पौधे में होती हैं। और there are many methods by which parents produce their young ones. इसके अलावा भी और भी कई तरीके होते हैं जिसके द्वारा पेरेंट्स जो है अपने यंग वंस को प्रोड्यूस करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पिक्चर में टर्मिनल बर्ड एकदम ऊपर के साइड है और जो leaves के साइड साइड में जो आपको थोड़ी सी बर्ड्स दिख रही हैं वो लेटरल बर्ड्स कहलाती हैं।
Reproduction के दो तरीके होते हैं, एसेक्सुअल और सेक्सुअल Reproduction. देखिए, एसेक्सुअल Reproduction में आपका फिशन है, फिशन में दो टाइप हैं, binary fission, multiple fission. Second budding है, थर्ड है फ्रेगमेंटेशन, स्पोर फॉर्मेशन और नेक्स्ट है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। तो ये ऐसे मेथड्स हैं जो plants फॉलो करते हैं। नेक्स्ट है देखिए, हम इसमें एसेक्सुअल Reproduction in Plants के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये ऐसा प्रोसेस है जिसमें सिर्फ एक ही पेरेंट की ज़रूरत होती है and no sex cell is known as asexual mode of reproduction. तो इस, uh, इसमें सिर्फ एक ही पेरेंट की रिक्वायरमेंट होती है इस तरह के Reproduction में। बडिंग देखिए क्या है, तो ये जो प्रोसेस है Reproduction का, इसमें एक फॉर्मेशन होता है स्मॉल बड लाइक प्रोजेक्शन का from the body is called budding. और budding in unicellular cellular organisms, जो न्यूक्लियस है पेरेंट सेल का वो डिवाइड होता है टू पार्ट्स में, वन होता है nuclear moves into the projection और जो सेकंड है देखिए the bud thus formed can detach from the parent और mother and can exit independently. Budding in multicellular organism, multicellular organisms में जो बॉडी वॉल्स होते हैं वो gives out a small bulge, मतलब थोड़ा सा उभार के साथ ये बाहर को आ जाते हैं जिस तरह से पिंपल होते हैं, and then it gradually enlarges और धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं। फिर उसके बाद जो बर्ड है आफ्टर डिटैच, फिर वो मदर बॉडी से डिटैच अलग होकर एक इंडिपेंडेंट लाइफ जीने लग जाती है, जैसे कि हाइड्रा में एक, जो कि एक एक्वेटिक एनिमल होता है। जैसे आप देख सकते हैं कि नीचे आ, पहले ईस्ट का दिया हुआ है फॉर्मेशन किस तरह से बर्ड बनती है और फिर वो अलग हो जाती है पेरेंट सेल से। और इसी तरह से एक हाइड्रा में देखिए एक बर्ड है, फिर वो अलग होती है और फिर एक न्यू प्लांट की तरह वो ग्रोथ कर जाती है। नेक्स्ट है देखिए फ्रेगमेंटेशन। तो फ्रेगमेंटेशन का जो प्रोसेस है वो मैच्योर ऑर्गेनिजम्स जैसे कि स्पाइरोगैरा है, एक फिलामेंटस एल्गे है ये, उसमें ये breaks up on its own by injury और by injury into small pieces. तो फ्रेगमेंट्स का मतलब ये कि पीसेस में डिवाइड हो जाना। तो अगर या तो ये अपने आप ही टूट जाती है या फिर अगर कोई इंजरी वगैरह के वजह से ये स्मॉल पीसेस में फ्रेगमेंट्स में बढ़ जाती है। फिर जो हर एक पीस होता है इस फ्रेगमेंट्स का वो इंडिपेंडेंटली एक अपना जिस तरह से एक पौधा जीता है उसी तरह से ये भी अपना जीवन स्टार्ट कर देते हैं इंडिपेंडेंटली, यानी पेरेंट्स से अलग हो गए। नेक्स्ट है spore formation in lower plants during unfavourable climatic condition, जैसे कि हीट है, ड्राइनेस है, स्कैर्सिटी ऑफ फूड, वाटर, तब लोअर plants जैसे लाइक बैक्टीरिया है, mucor fungus, algae, moss produce heat resistant reproductive structures called spores. तो उस टाइम ये जो है ये हीट रेजिस्टेंट रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स जो, जो जिन्हें हम स्पोर्स कहते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं। इनका जो नंबर होता है वो वेरिएबल होता है, यानी चेंजेबल होता है। Reproduction बाय स्पोर फॉर्मेशन, क्योंकि स्पोर फॉर्म्ड होने के बाद ही Reproduction इसमें हो रहा है तो इसके वजह से इसको स्पेरुलेशन कहते हैं। नेक्स्ट है देखिए vegetative propagation in higher plants. जो हायर plants होते हैं उसमें किस तरह से वेजिटेटिव प्रोपगेशन होता है, तो उसमें roots, stems और leaves के द्वारा ये होता है और कुछ मेथड्स फॉलो किए जाते हैं, जैसे नेचुरल मेथड्स हैं by the use of roots, यानी पौधे के roots, stems या leaves को यूज़ करके वेजिटेटिव प्रोपगेशन किया जाता है। साथ ही कुछ आर्टिफिशियल मेथड्स हैं जैसे कटिंग के द्वारा, लेयरिंग के द्वारा, ग्राफ्टिंग, टिश्यू कल्चर के द्वारा इसको पौधे को न्यू पौधा प्रोड्यूस किया जाता है।
तो इसके बारे में भी हम डीप में जानेंगे आगे। तो देखिए पहला जो है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो नेचुरल मेथड्स के द्वारा होता है, यानी यहाँ पे जो मल्टीप्लिकेशन है प्लांट्स का, यहाँ पे ह्यूमंस की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, अपने आप ही प्लांट जो है वो रिप्रोड्यूस कर रहा है न्यू प्लांट्स को। तो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में देखिए roots हैं, जैसे कुछ सभी प्लांट्स में roots होते हैं और roots जो हैं सम प्लांट्स में भी स्पेशल टाइप्स ऑफ बर्ड्स, ठीक है। तो कुछ प्लांट्स के जो roots हैं उसमें स्पेशल टाइप्स ऑफ बर्ड्स पाई जाती हैं जिसे हम एन एडवेंटिटियस बर्ड्स कहते हैं। ये जो बर्ड्स होती हैं वो एक राइज देती हैं लीफी शूट्स को, लीव्स को at some distance away from the parent plant on the ground above and below from adventitious roots, जैसे कि गुआवा है, स्वीट पोटैटो, शकरकंद है, स्वीट पोटैटो को शकरकंद कहते हैं, मिंट और डहलिया, ये एक्सेट्रा इस तरह के प्लांट हैं जो कि जिनके roots में इस तरह के बर्ड्स पाई जाती हैं और जिससे ये फिर रिप्रोड्यूस हो जाते हैं। नेक्स्ट है स्टेम के द्वारा। तो स्टेम में आपने देखा होगा कि सब एरियल स्टेम्स होते हैं like runners, suckers, stolons. Common grass है, strawberry, mint, water hyacinth. Rubber runners देखिए साइड शूट्स होते हैं, स्टेम्स होते हैं जो ग्रोइंग फ्रॉम पेरेंट और मदर प्लांट्स के मदद से ये उगते हैं। अंडरग्राउंड स्टेम्स में आपके ट्यूबर, बल्ब, राइजोम और कॉम आते हैं। इसमें आपका पोटैटो आपने देखा होगा कि पोटैटो जो है एक बेसिकली एक तरह का स्टेम है ये, और ये ओवल राउंड शेप स्ट्रक्चर्स में ट्यूबर्स जो होते हैं ये अंडरग्राउंड होते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम्स हैं, धरती के अंदर ये ग्रो करते हैं। ओवल राउंड शेप स्ट्रक्चर्स स्टोर होता है इनका, जिसमें स्टार्च स्टोर होता है। पोटैटो है, पोटैटो ट्यूबर्स में आपने देखा स्केली leaves होती हैं bearing the buds in their axils. जब आप पोटैटो देखते हो तो उसमें आपको छोटे छोटे छेद से दिखते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपने देखा होगा घर में काफ़ी देर तक आलू रखे रहे तो उसमें से किल्ले निकल आते हैं, ठीक है। तो जो किल्ले हैं वो एक्चुअली वो बर्ड्स होती हैं। तो यही है कि अगर आप वो आलू गाड़ दोगे ज़मीन में तो वो फिर से एक नए पौधे में कन्वर्ट हो जाएगा। जिस तो ये जो छोटी छोटी बर्ड्स होती हैं जो हमें दिखाई देती हैं आलू में, वो उसकी आइज़ होती हैं जहाँ से न्यू प्लांट ग्रो होता है। बल्ब देखिए, इसका बल्ब शेप स्ट्रक्चर होता है made by scaly leaves that store food such as जैसे अनियन है, गार्लिक और लिली। राइजोम जो है एक स्टेम होती है जो कि हॉरिजॉन्टली आप रख दो थ्रू द सॉइल तो ये ग्रो कर जाती है। It is irregular in shape, swollen with food, they have scaly leaves और axillary buds होती हैं इसमें ऊपर की तरफ, और ये जो बर्ड्स हैं वो राइज करती हैं न्यू प्लानेट्स को, जैसे जिंजर है, टर्मरिक है, फर्न एक्सेट्रा। कॉम देखिए, कॉम एक short oval thick stem swollen होता है और विथ स्टोर्ड फूड होता है इसके अंदर। इसमें सेवरल बर्ड्स होती हैं जो कि गिव राइज करती हैं प्लांट्स को, और फिर वो सेपरेट हो जाते हैं, ग्रो होते हैं एक अलग पौधे की तरह। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन देख लेते हैं leaves के द्वारा। तो देखिए leaves में भी leaves किस तरह से एक नए पौधे को एकदम ग्रो कर जाती हैं। तो देखिए leaves जो है ब्रायोफाइलम की, इसमें आप देखोगे इसके साइड साइड में आपको मार्जिन्स में नोचेस दिखते हैं। ये एडवेंटिस बर्ड्स हैं जो कि प्रेजेंट होती हैं इनके नोचेस पे, leaves के किनारे पे, और ये जो एडवेंटिस बर्ड्स होती हैं डेवलप हो जाती हैं एकदम न्यू प्लांट्स में जब एक फेवरेबल कंडीशंस मिलती है। तो आप एक पत्ती में देख सकते हो कि फिर से एक नया पौधा निकल रहा है। फिर इस नए पौधे को आप अलग करके किसी पॉट में अगर आप लगा दो तो फिर एक न्यू प्लांट बन जाएगा।
इसके बाद देखिए आर्टिफिशियल प्रोपेगेशन, आर्टिफिशियल मेथड से किस तरह से Reproduction कर सकते हैं। तो इसमें ह्यूमंस का योगदान होता है, ह्यूमंस इंटरफेरेंस होता है, मैन मेड होता है, ये आर्टिफिशियल मेथड्स कहलाते हैं। इसमें ग्राफ्टिंग है सबसे पहला मेथड जो ग्राफ्टिंग है, इसमें एक हार्ड वुडी प्लांट्स है उसकी स्टैम्प को कट किया जाता है, ठीक है, सच एज फ्लावर्स हैं, leaves हैं, फ्रूट्स हैं, और उसको फिक्स किया जाता है अदर प्लांट की स्टैम्प में और ज़मीन पे सीधे गाड़ा जाता है। तो इस तरीके से वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होता है। जैसे फर्स्ट है स्टैम्प और साइन, तो देखिए इसमें स्टैम्प पार्ट जो है डिजायर्ड कैरेक्टर्स का फिक्स कर दिया जाता है अनदर स्टैम्प, यानी एक पेड़ की स्टैम्प काट के दूसरे पेड़ पे उसको लगा दिया जाता है स्टेम में, स्टेम को, तो जिससे एक न्यू प्लांट मतलब न्यू फ्लावर, कलर, फ्रूट्स उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है स्टॉक, तो स्टॉक में क्या होता है, स्टेम पार्ट जो होता है फिक्स किया जाता है, सॉइल में गाड़ा जाता है उसको, और रूट सिस्टम की वजह से ये ग्रो करता है। प्रोसीजर क्या है ग्राफ्टिंग का, तो देखिए प्रोसीजर जो ग्राफ्टिंग का है वो क्या है कि पहले एक परफेक्ट शेप कट की जाती है जिस प्लांट में आप ग्राफ्टिंग करने वाले हो, ठीक है। तो V shape, M shape, W shape में आपको कट लगाना होता है, जिससे कि परफेक्ट जब दूसरे प्लांट की आप ये स्टिक ला रहे हो, स्टेम ला रहे हो, तो वो परफेक्ट वहाँ पे बैलेंस होके उसको उस जगह को कवर कर ले और फिर उसके बाद उसमें उसको एकदम फिट हो जाए वो, ठीक है। आ, इसके बाद उसके चारों तरफ वैक्स थोड़ा सा लगाया जाता है जिससे कोई इन्फेक्शन वगैरह ना हो। उसके बाद उसको टाइट थोड़ा सा धागे वगैरह से बांध दिया जाता है, फिर एक पॉलीथीन रैप कर दी जाती है ग्राफ्ट के ऊपर, और इस तरीके से फिर कुछ दिन बाद आप देखोगे कि वहाँ से न्यू न्यू जो पत्तियाँ हैं वो निकलना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इससे क्या हुआ कि दो प्लांट का मिक्सअप आपको मिल गया एक ही प्लांट में, यानी अब क्या होगा कि उस जैसे आपको फ्लावर चाहिए कि एक ही पेड़ में आपके दो कलर के फ्लावर निकले, तो आपने क्या किया, रेड तो आपके पहले था, आपने वाइट कलर का दूसरे पेड़ के स्टेम लेके उसको कट करके इस वाले में लगा दिया, तो इससे क्या होगा, दो अलग तरह के फूल आपके एक ही पेड़ में निकलेंगे। तो ये ग्राफ्टिंग का प्रोसेस है। Vegetative propagation from cutting of stem, stem को कट करके भी सीधे, जैसे आपने देखा होगा कि जो स्टेम होती हैं अच्छी सी स्ट्रॉन्ग स्टेम होती हैं, उसको प्लांट से कट किया जाता है और फिर उसको ज़मीन में गाड़ दिया जाता है। फिर बारिश के मौसम में अच्छे सूटेबल कंडीशन में वो फिर ग्रो कर जाती हूँ, एक नया पौधा आपका बन जाता है। जैसे रोज़ में आपने देखा होगा, कैक्टस में है, शुगर केन में, तो इस तरीके से ये प्रोसीजर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है लेयरिंग मेथड। लेयरिंग मेथड में क्या किया जाता है कि जो यंग ब्रांच होती है लोअर डाउन, जो पेड़ की एक लोअर डाउन यंग ब्रांच है उसको लोअर डाउन नीचे झुका के उसको ग्राउंड में गाड़ दिया जाता है थोड़ा सा, और उसके बाद उसको मॉइस्ट सॉइल फॉर्मिंग, मतलब मॉइस्ट सॉइल से लेयर उसकी कर दी जाती है, और कुछ दिन बाद वहाँ फिर आप देखोगे कि उसमें से roots निकल आती हैं और फिर वो नया पौधा बन जाता है। तो ये है लेयरिंग मेथड। उसके बाद देखिए टिश्यू कल्चर भी है। इस मेथड में देखिए कुछ फ्यू सेल्स जो है मदर प्लांट के वो टिश्यू में निकाले जाते हैं और इसको हम टिश्यू कल्चर कहते हैं, जिससे फिर टिश्यू में जो कलेक्ट होते हैं मदर प्लांट के जो भी पार्ट्स हैं, सीड्स भी कलेक्ट किए जाते हैं टिश्यू कल्चर में, तो उसको फिर बाद में न्यू प्लांट्स उस सीड से ग्रो किए जाते हैं। नेक्स्ट है देखिए इसमें एग्जांपल्स हैं ऑर्चिड्स, एस्पेरेगस, तो इस तरह से टिश्यू कल्चर के द्वारा वो उगाए जाते हैं।
एडवांटेजेस क्या है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के? तो देखिए एक मैच्योरिटी टाइम है कि प्लांट्स जो है प्रोड्यूस होते हैं इस मेथड में, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में mature early than those plants which are produce by seeds. यानी इसमें मैच्योरिटी टाइम आप देखो तो सीड्स के कंपैरिजन में ये ज़्यादा जल्दी मैच्योर हो जाते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के मेथड से। अदरवाइज तो सीड्स का मेथड तो है ही कि सीड्स से भी आप न्यू प्लांट ग्रो कर ही सकते हैं। सीडलेस प्लांट्स ऐसे फ्रूट जिनमें सीड्स नहीं होते हैं उनको आप किस तरह से ग्रो करोगे, तो उनको आप इसी मेथड से उनके स्टेम्स कट करके ग्राफ्टिंग के द्वारा, लेने के द्वारा आप ग्रो कर सकते हो। लेस केयर, इस तरह के आपको जब आप वेजिटेटिव प्रोपोगेशन को इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको ज़्यादा अटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है जैसे कि सीड्स में देनी पड़ती है। Faster and larger number of plants, इसमें जो आप देखोगे इसमें तो फास्टर वे में प्लांट्स जो है वो ग्रो करते हैं और लार्ज नंबर्स में भी। नेक्स्ट आते हैं सेक्सुअल reproduction in plants. किस तरह सेक्सुअल reproduction भी होता है प्लांट्स में, तो एनी प्रोसेस reproduction का जिसमें बोथ पेरेंट्स यानी मेल फीमेल और सेक्स सेल्स इन्वॉल्व होंगे सेक्सुअल reproduction में। बोथ पेरेंट्स मेल और फीमेल इसमें इन्वॉल्व होते हैं। सेक्स सेल्स जो हैं जिन्हें गैमेट्स कहते हैं वो इन्वॉल्व होते हैं इस प्रोसेस ऑफ reproduction में। आ, ये जो reproduction है completely slower than asexual reproduction, तो आसेक्सुअल reproduction के कंपेरिजन में थोड़ा प्रोसेस स्लोअर होता है। तो sexual reproduction in flowering plant में आप देख सकते हैं कि जो प्लांट है वो एक फ्लावर को बियर करता है, जो एक पूरी लाइफ साइकिल है उसकी, और जो जिसको हम फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं जिनमें फूल आते हैं। फ्लावर जो होता है एक reproductive part होता है प्लांट का। एक टिपिकल फ्लावर की बात करें तो इसमें फोर वॉल्स होते हैं जो कि एक कंप्लीट फ्लावर को बनाते हैं। एक कंप्लीट फ्लावर में विदाउट एनी वन और मोर देन फोर वॉल्स इसमें होते हैं, is called an incomplete flower. देखिए एक flower without any one और मोर देन फोर वॉल्स, ठीक है, अगर या तो एक फ्लावर में सिर्फ एक वन हो या फिर मोर देन फोर वॉल्स होंगे तो उसे हम इनकम्प्लीट फ्लावर कहते हैं, क्योंकि एक टिपिकल फ्लावर जो कंप्लीट फ्लावर होता है उसमें सिर्फ फोर वॉल्स ही होने चाहिए। दिस वॉल्स जो होते हैं वो अरेंज होते हैं properly one above the other. एक जो फ्लावर होता है उसमें बोथ मेल और फीमेल पार्ट्स होते हैं और इज कॉल्ड बाइसेक्सुअल और हेमाफ्रोडाइट। पेटूनिया है, मस्टर्ड है, rose, China rose, hibiscus etcetera example हैं। यूनिसेक्सुअल फ्लावर में is one that one part either male और फीमेल ही होता है इसमें, जैसे कि कॉर्न, क्यूकम्बर, पपाया एक्सेट्रा। इसके बाद देखिए पार्ट्स क्या है कंप्लीट फ्लावर के, डिफरेंट पार्ट्स होते हैं फ्लावर में। कैलिक्स होता है सबसे पहले, तो ये आउटर मोस्ट वॉल होता है फ्लावर का और इस इसको हम सेपल भी कहते हैं जो कि ग्रीन कलर का होता है। नेक्स्ट है corolla. Corolla second wall layer होती है फ्लावर की और जो कि जिसे हम पेटल कहते हैं, ये बहुत अट्रैक्टिव होते हैं, कलरफुल होते हैं, तो ये हर किसी को अट्रैक्ट करते हैं। एंड्रोशियम, इसके बाद देखिए मेल रिप्रोडक्टिव वॉल होता है फ्लावर्स में next to the corolla, corolla के बाद में ईच मेंबर जो यहाँ पे होता है उसको स्टेमन बोलते हैं। स्टेमन टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक फिलामेंट और एक है एंथर। एंथर प्रोड्यूस करते हैं पॉलन ग्रेन्स और male gametes are found inside the, और जो मेल गैमेट्स हैं वो इसी के अंदर जो पॉलन ग्रेन्स हैं उनके अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट है जाइनोशियम। तो देखिए जाइनोशियम जो है फीमेल Reproductive part होते हैं फ्लावर के, इसको पिस्टल और कार्पल भी कहते हैं। इस वन और मोर कार्पल्स हो सकते हैं। थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। फर्स्ट है स्टिग्मा जो कि नॉब लाइक पार्ट होता है और इसमें हेयरी ग्लैंडुलर होते हैं, स्टिक्यू फॉर्म्स होते हैं जिससे पॉलन ग्रेन्स चिपके हुए होते हैं। नेक्स्ट है स्टाइली, ये एक लॉन्ग ट्यूबुलर स्टॉक होता है जो कनेक्ट करता है स्टिग्मा और ओवरी को। नेक्स्ट है ओवरी, ये एक स्वेलन बेसल पार्ट होता है कार्पल का और फीमेल गैमेट्स जो यहाँ पे होते हैं आर मेड इन ओवरीज। जो फीमेल गैमेट्स हैं वो बनाते हैं यहाँ पे ओवरीज और female gametes are found in ovules. Next है क्या डिफरेंस बिटवीन स्टैमिन और कार्पेल में। तो अगर बात की जाए डिफरेंस में तो देखिए स्टैमिन जो है एक मेल पार्ट होता है फ्लावर का, ये याद रखिएगा, यहाँ से आपका क्वेश्चन बनेगा। इसके बाद इसमें दो पार्ट्स होते हैं, फिलामेंट और एंथरलॉप्स। इसके बाद ये पॉलन ग्रेन्स को प्रोड्यूस करते हैं। कार्पेल एक फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का, इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइली, ओवरी, और यहाँ से ये रिसीव करते हैं पॉलन ग्रेन्स जिससे फिर प्रोड्यूस होते हैं फ्रूट्स और सीड्स। नेक्स्ट आते हैं पॉलिनेशन। देखिए पॉलिनेशन क्या प्रोसेस है, ट्रांसफर होना पॉलन का फ्रॉम एन एंथर, एक मेल Reproductive ऑर्गन से स्टिग्मा जो कि एक फीमेल Reproductive ऑर्गन है। आ, तो सीधी सी बात है कि ट्रांसफ़र होना पॉलन ग्रेन्स, पॉलन्स का एंथर यानी मेल Reproductive ऑर्गन से स्टिग्मा यानी फीमेल Reproductive ऑर्गन में, इसी को हम पॉलिनेशन कहते हैं। एक दो तरह के पॉलिनेशन होते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन। जब एक ही प्लांट के सेम फ्लावर में पॉलिनेशन हो जाए तो उसको हम सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। जब डिफरेंट फ्लावर्स में जो सेम स्पीशीज़ के हों और डिफरेंट फ्लावर्स में जब ये पॉलिनेशन होता है तो उसे हम क्रॉस पॉलिनेशन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है पॉलिनेटिंग एजेंट्स कि कौन कौन से ऐसे पॉलिनेटिंग एजेंट्स हैं जिसकी वजह से पॉलिनेशन का प्रोसेस होता है। तो पहली बात कि देखिए प्लांट्स अपने आप मूव नहीं कर पाते एक जगह से दूसरी जगह, तो मेल प्लांट कभी भी खुद नहीं जाएगा टुवर्ड्स फीमेल प्लांट के लिए और फर्टिलाइज नहीं होगा। तो इसके लिए जो प्लांट्स हैं वो कुछ एजेंट जैसे एयर, विंड, वाटर, इंसेक्ट्स पे निर्भर होते हैं। ये जो कुछ एजेंसीज हैं जो हेल्प करते हैं पॉलन ग्रेन्स को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने में, तो उन्हें हम पॉलिनेटर्स और पॉलिनेटिंग एजेंट्स के नाम से जानते हैं, जैसे कि इंसेक्ट्स हैं, विंड, वाटर एक्सेट्रा। तो किस तरीके से एक फूल का जो पॉलन ग्रेन्स है वो दूसरे फूल में पहुंचता है, तो यही है पॉलिनेशन का प्रोसेस। गैमेट्स देखिए मेल जो गैमेट्स हैं वो पैक्ड सेफली होते हैं एकदम पॉलन ग्रेन्स के रूप में। पॉलन ग्रेन्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं एंथर्स में। एक टफ प्रोटेक्टिव कोट जो है पॉलन ग्रेन में वो सराउंडेड होता है मेल गैमेट्स में, जो कि इसको सेव करता है from drying out because the gametes have to travel through the environment to get the female gametes, क्योंकि इसको सेव करते हैं ताकि ड्राई ना हो, क्योंकि इसे ट्रैवल करना है और फीमेल गैमेट्स में पहुंचना है। फीमेल गैमेट्स जो एग्स हैं वो इस ओव्यूल्स के अंदर होते हैं। ओव्यूल्स जो हैं वो इनसाइड ओवरी और ओवरी जो है वो फ्लावर के इनसाइड में होती है।
So in order to bring about the fertilization, तो फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के लिए मेल गैमेट्स को ओवरीज तक पहुंचना ज़रूरी है। पॉलन ग्रेन्स जो हैं उनमें कंटेन होते हैं male gametes should be brought to the stigma of the flower. तो ये ज़रूरी है कि जो पॉलन ग्रेन्स हैं जो उसमें मेल गैमेट्स हैं उन्हें स्टिग्मा, अ, फ्लावर तक पहुंचना है, जो फ्लावर का स्टिग्मा पार्ट है वहाँ तक पहुंचना है। टू टाइप्स पॉलिनेशन हमने पहले डिस्कस कर लिया है, self pollination, cross, cross pollination. तो देखिए जब पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर होते हैं stigma of the same flower, यानी सेम फ्लावर के स्टिग्मा तक पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर हो रहे हैं, हो रहे हैं तो सेल्फ पॉलिनेशन होगा। क्रॉस पॉलिनेशन जब पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर हो रहे हैं stigma of the flow of the same kind on another plant, कि दूसरे प्लांट के फ्लावर में, तो उसको हम क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं। इंसेक्ट पॉलिनेशन देख लेते हैं कि इंसेक्ट, अ, हमें अच्छे से पता है कि, अ, जो फ्लावर्स होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं नेक्टर को। नेक्टर एक कॉन्सेंट्रेटेड शुगर सोल्यूशन होता है जो प्रोड्यूस किया जाता है फ्लावर्स के द्वारा, और ये इंसेक्ट्स इसको खाते हैं, एक तरह से फीड करते हैं अपने आप को। तो इसके लिए, अ, इसकी खोज में, अ, जो इंसेक्ट्स हैं वो आते ही आते हैं और फूलों पे बैठते हैं नेक्टर पे। तो पॉलन ग्रेन्स उनके एंथर्स उनकी बॉडी पे जो है एक तरह से रब हो जाते हैं, और जब ये इंसेक्ट, अ, और नेक्टर की खोज में दूसरे फूल पे जाते हैं तो वहाँ पे ये जो एंथर्स हैं वहाँ पे छूट जाते हैं दूसरे फूल में, और इस तरीके से एक फूल से दूसरे फूल में इंसेक्ट्स के द्वारा एंथर्स पहुँच जाते हैं। फिर जो ये एंथर्स हैं पॉलन ग्रेन्स, अ, र-, अम, एक तरह से फ्लावर्स स्टिग्मा में, अ, पहुँच जाते हैं, और फिर जो है, अ, reproduction का प्रोसेस होता है। और इस तरह से आप देख सकते हैं पॉलिनेटेड बाय इंसेक्ट्स। और ये जो, अ, पार्ट होते हैं, ये जो फूल होते हैं इस तरह के, वो बहुत ही कलरफुल होते हैं, इनमें स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है जो कि इजली अट्रैक्ट करते हैं इंसेक्ट्स को। नेक्स्ट है विंड पॉलिनेशन। तो विंड पॉलिनेशन में जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो बहुत हल्के होते हैं और हवा की मदद से वो ए-, उड़ के एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं, और इसी को हम विंड पॉलिनेशन कहते हैं। Such flowers do not produce nectar, तो इनमें नेक्टर प्रोड्यूस नहीं होता, यानी शुगरी, अ, लिक्विड प्रोड्यूस नहीं होता, जिसकी वजह से इंसेक्ट के द्वारा नहीं हो पाता है, और ना ही ये ब्राइटली कलर्ड और अट्रैक्टिव होते हैं जिसकी वजह से इंसेक्ट इनके पास आए। बर्ड पॉलिनेशन देखिए, अ, कुछ पॉलिनेशन पॉलन ग्रेन्स जो हैं वो बर्ड के द्वारा भी होता है। अ, ऐसे, अ, सच फ्लावर्स होते हैं ब्राइटली कलर अट्रैक्टिव होते हैं, सच जो ट्यूब शेप्ड और बेल शेप्ड कोरोला की शेप में होते हैं, तो बर्ड्स उसमें ज-, अ, एक तरह से आप कह सकते हो कि उन, वो भी नेक्टर की खोज में वहाँ जाती हैं। तो those flowers are small inconspicuous colourless and are without nectar and fragrance. Pollen grains are protected from wetting by, uh, mucilaginous covering. Next है फर्टिलाइजेशन। देखिए आफ्टर ए सक्सेसफुल पॉलिनेशन, जब एक सक्सेसफुल पॉलिनेशन हो जाता है तो फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस होता है, फ्यूजन होता है, union of male nucleus male gamete और with female nucleus female gamete egg cells जो प्रेजेंट होते हैं ओव्यूल में। तो देखिए पॉलन ग्रेन किस तरह से ओव्यूल तक पहुंचते हैं और ये सब यहाँ पे दिया हुआ है। ग्रोथ होती है पॉलन ट्यूब की आफ्टर रीचिंग द स्टिग्मा। जब, अ, stigma of a right flower पहुंच जाता है तो पॉलन ग्रेन्स जो हैं वो ऑब्जर्व करते हैं न्यूट्रिएंट्स को जो sugar secreted by the stigma होती है। पॉलन ट्यूब फिर ग्रोथ करते हैं, अ, थ्रू जंप और ऑफ पॉलन ग्रेन। इसके बाद गैमेट्स जो पॉलन ट्यूब होते हैं वो टू मेल गैमेट्स में डि-, हो-, बढ़ते हैं।
एंट्री पॉलन ट्यूब की इंटू ओव्यूल, जो पॉलन ट्यूब है वो टू मेल गैमेट्स में एंटर करता है, enters the ovule through a small opening called macropylar. Finally it reaches near the, फिर उसके बाद ये एक्सेल तक पहुँच जाता है। फिर इसके बाद release in fusion of gametes होता है, यानी जो मेल गैमेट्स हैं वो रिलीज किए जाते हैं यहाँ पे इनसाइड द ओव्यूल, एंड फिर वो फ्यूजन के फ्यूज फ्यूज होते हैं female gametes and nucleus, and thus fertilization जो है वो प्लेस हो जाता है और फर्टिलाइज्ड ओव्यूल जो है इज कॉल्ड जाइगोट। डेवलपमेंट जो जाइगोट है वो डेवलप होकर एम्ब्रियो में कन्वर्ट होता है। पोस्ट फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बाद किस तरह से एक चेंज होता है, फ्लावर बनता है। तो आफ्टर द फर्टिलाइजेशन जो चेंजेस होते हैं वो टेक्स प्लेस होते हैं फ्लावर में, जिसे हम पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस कहते हैं। और ये यहाँ पे ovary enlarges to form the, और यहाँ पे ओवरी जो है इनलार्ज होकर फ्रूट वॉल में कन्वर्ट होती है और ओव्यूल्स बिकम सीड, और उसके बाद जो ओव्यूल्स हैं वो सीड में कन्वर्ट हो जाते हैं। Seed and fruit formation, seed formation देखिए सीड एक मैच्योर ओव्यूल होते हैं, सीड फॉर्म्ड आफ्टर फर्टिलाइजेशन ही होते हैं। ईच फर्टिलाइज ओव्यूल जो होता है जिसमें जाइगोट होता है, जाइगोट फिर डिवाइड होते हैं, give rise to embryos. Embryos is enclosed, वो बंद होते हैं, पैक होते हैं टफ प्रोटेक्टिव कोट के द्वारा, जिसे हम इंटेगुमेंट्स कहते हैं। सीड में एक सीड में फोर पार्ट्स होते हैं, पहला है प्लूमल, रेडिकल, एम्ब्रियोनिक एक्सिस और वन और टू कॉटिलेडन्स, जिसके बारे में आप पिक्चर में अभी देखोगे तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एक फर्टिलाइज और डेवलप ओव्यूल जो होता है उसमें विच हैज़ एन एम्ब्रियो, जिसे हम सीड कहते हैं। फ्रूट फ्रूट फॉर्मेशन किस तरह से होता है, देखिए फ्रूट एक रैपेंट ओवरी है। Some fruits have one seed होते हैं जैसे मैंगो, अदर्स, और आप बाकी में देखो तो बहुत सारे सीड्स होते हैं जैसे पपाया, वाटरमेलन, ठीक है। इसके बाद आप देखो ड्राई एडिबल फ्रूट्स किस तरह के होते हैं, ड्राई फ्लैशी बंचेस में भी आते हैं, सिंगल फ्रूट्स भी होते हैं। सीड डिस्पर्सल क्या है, देखिए सीड एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल होना, ये सीड डिस्पर्सल है। आपने देखा होगा कभी कभी आ, कुछ प्लांट्स सडनली आपके आजू बाजू आपको दिख जाते हैं जबकि आपने उनका सीड नहीं डाला वहाँ पे, तो वो किस तरीके से वहाँ आ गए, तो ये सीड डिस्पर्सल की वजह से आए। और सीड डिस्पर्सल भी कई एक्टिविटीज़ के द्वारा जैसे वाटर, विंड, बर्ड्स, इंसेक्ट्स, इनकी वजह से सीड जो है एक जगह से दूसरी जगह डिस्पर्स होते हैं, जिससे कि न्यू पौधे उग जाते हैं। तो सीड डिस्पर्सल देखिए हवा के द्वारा, जैसे बीज बहुत हल्के होते हैं तो वो सीड उड़ के दूसरी जगह पहुँच जाते हैं, पानी में गिर के दूसरी जगह पहुँच जाते हैं, फिर वहाँ प्लांट ग्रो कर जाता है। तो इस तरह सीड डिस्पर्सल होता है। जैसे कोकोनट के केस में आप देखो पानी में ये एक जगह से दूसरी जगह, कभी कभी आपने देखा होगा शूटिंग मैकेनिज्म के द्वारा भी जब सीड अच्छे से पक जाते हैं, फलियों में आपने देखा होगा स्पेशली, तो फिर एकदम वो सनलाइट की मदद से भी इतने पक जाती हैं फलियाँ तो वो एकदम फूट जाती हैं, ठीक है, शूट हो जाती हैं, जिसके सीड्स पूरे बिखर के अलग अलग जगह गिर जाते हैं। जर्मिनेशन ऑफ सीड्स, जब एक तरह से सीड को एक प्रॉपर प्लेस मिल जाती है, एक फेवरेबल कंडीशंस मिल जाती हैं, तो सीड्स जो हैं वो ग्रोथ कर जाते हैं और जर्मिनेशन का प्रोसेस उनमें स्टार्ट हो जाता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं जब आप एक सीड डालते हो तो किस तरह से सीडलिंग जो है from a seed is called germination, emergence किस तरह से सीडलिंग का हो जाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया था रेडिकल, प्लूमल, शूट, रूट, तो ये देखिए पार्ट्स हैं यहाँ पे।
तो वेरियस स्टेजेस होती हैं सीड जर्मिनेशन की भी, और पौधे सीड को फेवरेबल कंडीशन में मतलब सॉइल चाहिए, वाटर चाहिए, तो यहाँ पे सीड्स जो हैं सोन होते हैं सॉइल में, ऑब्जर्व करते हैं वाटर और फिर वो एक्टिव हो जाते हैं सीड्स में। कुछ दिन बाद आप देखो कि रेडिकल्स फर्स्ट जो उसमें से रेडिकल पार्ट निकलता है जो कि सॉइल के नीचे निकलता है और धीरे धीरे वो वाटर मिनरल्स को ऑब्जर्व करता है। इसके बाद प्लूमल यानी ज़मीन के ऊपरी वाला भाग पौधे का जो शूट हम कहते हैं हरा पार्ट, तो वो निकलता है सीड से और फिर वो अपवर्ड्स डायरेक्शन में ग्रो करता है, जिस जिससे फिर प्लांट का शूट, स्टेम, लीव्स ये सब ग्रो होती हैं। तो एक तरह से आप देख सकते हैं कि सीड की पूरी लाइफ साइकिल यहाँ पे दी हुई है पूरी की पूरी, कि किस तरह से सीड प्लांट किस तरह से पूरा एक लाइफ साइकिल उसकी कवर होती है। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। इस तरह की और वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। जब भी आप मेरे चैनल पे विजिट करते हैं तो आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पे भी जाया करिए, क्योंकि प्लेलिस्ट ऑप्शन पे आपको चैप्टर वाइज आपके सारी वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल हैं। So thank you everyone.